वेल हेलो तो भाई लोगों gaming हो रही है दुनिया के अंदर दबा के, लेकिन एक्चुअली तगड़ी प्रोडक्टिविटी के साथ gaming हो ही नहीं पा रही। तो आज एक ऐसा लैपटॉप लाया हूँ जो तगड़ा है प्रोडक्टिविटी के अंदर और gaming के अंदर ही उतना अच्छा है। Let's talk about Lenovo Legion 7 16। Let's go. Specifications के बारे में बात करें तो इसके अंदर देखने को मिलता है intel का core i9 4900HX processor. H मतलब हाई परफॉर्मेंस, H मतलब एक्सट्रीम हाई परफॉर्मेंस, मतलब HX तो कॉमन हो चुका है आजकल के दुनिया में। साथ में थर्टी टू जीबी की रैम देखने को मिलती है डुअल चैनल के अंदर, D D R five type fifty six hundred megahertz पे क्लॉक, दो स्लॉट देखने को मिलते हैं और दोनों यूज करे जा रहे हैं, यानी कि सिक्सटीन जीबी की दो स्टिक्स। बाकी अगर एसएसडी के बारे में बात करें तो यहाँ पर वन टीबी की एसएसडी देखने को मिलती है, तगड़ी रीड एंड राइट स्पीड वाली, जेन फोर, जेन फोर वेरी कॉमन। साथ में nvidia GeForce RTX 4070, एक आठ जीबी वी रैम वाला जीपीयू विद एक सौ पंद्रह वॉट की टीडीपी, और इसी एक सौ पंद्रह वॉट में पच्चीस वॉट का डायनेमिक बूस्ट भी इंक्लूडेड है। तो स्पेसिफिकेशंस वाइज सब कुछ ठीक लग रहा है। हाँ, जीपीयू थोड़ा सा मैं कह रहा हूँ 4070 के हिसाब से उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, बट प्रोसेसर थोड़ा स्ट्रॉन्ग देखने को मिलता है, तो you know tick for tack. बाकी थोड़ा वजन के बारे में बात करें तो वेट इसका है 2.2 किलो के आसपास, तो थोड़ा हेवियर साइड पे, दो किलो के ऊपर थोड़ा हैवी मांगते हैं लोग, बट स्टिल कैरी कर सकते हो, बिल्ड वगैरह ठीक देखने को मिलता है तो ठीक है। और बाकी चार्जर का वेट है लगभग लगभग एक किलो के आसपास, तो दोनों को मिला लोगे तो लगभग 3.2 किलो टू 3.3 किलो का हिसाब बैठ जाएगा, which is definitely on a heavier side. लेकिन डिस्प्ले के बारे में फटाफट बात कर लेते हैं। तो डिस्प्ले इसके अंदर देखने को मिलती है सोलह inches and sixteen inches is actually very much common today, मतलब हर दूसरे लैपटॉप में सोलह इंचेस की डिस्प्ले है। एक तो अट्ठारह इंच का देख रखा है, उसकी वीडियो बाद में होगा, विद रेजोल्यूशन ऑफ 3200 इंटू 2000। बाकी पीपीआई के बारे में बात करें तो दैट इज 236, और एक आईपीएस पैनल देखने को मिलता है 165 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट। बाकी ऑब्वियसली एसआरजीबी 100% देखने को मिलने वाले, कलर एक्यूरेसी प्रॉपर पूरी दी गई है और ब्राइटनेस भी लगभग चार सौ साढ़े चार सौ के बीच, तो ब्राइट भी डिस्प्ले काफी ज्यादा फील करा देती। तो ओवरऑल डिस्प्ले वाइज काफी ज्यादा सॉलिड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। लेटेंसी थोड़ी सी ज्यादा देखने को मिलती है अराउंड नाइन मिली सेकंड्स के आसपास रियल वर्ल्ड टेस्टिंग के अंदर, जो कि ठीक है, मतलब आईपीएस डिस्प्ले इसी के आसपास। तो ओवरऑल डिस्प्ले वाइज अगर तुम्हें कलर एक्यूरेसी वाले काम करने हैं, यानी कि एडिटिंग करनी है, कोई भी ग्राफिक डिजाइनिंग करनी है, वहां पर this is one of the absolute classic and best and मजा दे देता है पूरा। बाकी अगर बिल्ड एंड डिजाइन के बारे में बात करें तो बिल्ड ऑब्वियसली थोड़ा अच्छा देखने को मिल जाता है, मेटालिक बिल्ड देखने को मिलता है, बस हाँ मेटालिक बिल्ड पूरा देखने को मिलता है, बस एक दिक्कत हो जाती है कि फिंगरप्रिंट थोड़े इजीली आ जाता है, अगर उनसे खास दिक्कत नहीं है तो फिर बिल्ड सॉलिड देखने को मिलता है। प्लस डिजाइन देखो legion का मुझे काफी ज्यादा स्लीक एंड अच्छा लगता है, gaming वाली भी थोड़ी बहुत फील देता है एंड लगाते हैं कि हाँ भाई प्रोफेशनल ग्रेड का लैपटॉप भी हो सकता है, हाँ स्ट्रिक्स वालों की तरह नहीं कि बस gaming कर देंगे। लेकिन gaming कब होगी? जब परफॉर्मेंस होगी। कोई भी काम कब होगा? जब परफॉर्मेंस होगा। तो परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं। तो कोर i9 भाई ये top of the line processor है आज की डेट के अंदर, वन ऑफ द बेस्ट है, राइजन नाइन से भी अच्छा मानता हूँ, क्योंकि ये एक चौबीस कोर्स एंड बत्तीस थ्रेड का प्रोसेसर, आठ पी कोर्स और सोलह ई कोर्स, हर परफॉर्मेंस कोर पे दो थ्रेड, हर एफिशिएंसी कोर पे एक thread, and this is literally very powerful. और एक दस नैनोमीटर पे बेस्ड प्रोसेसर है, पचपन वॉट की मैक्स टीडीपी के साथ। तो कोई कह रहा है कि ये जन्नत नहीं पहुंचा सकता, मैं कह सकता हूँ भाई ये पहुंचा देगा, बस थोड़ा समय चाहिए और कुछ। सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री के अंदर सिंगल कोर स्कोर इसका one of the absolute classic best निकल के आ जाता है twenty one hundred and ninety five, and multi core score निकल के आ जाता है इसका thirty one thousand 127। क्या कर सकते हो? सब कुछ कर सकते हो जो तुम इमेजिन कर, मतलब कुछ लाइन बैठी नहीं, बट हाँ एवरीथिंग जो कि पॉसिबल है ये वो कर देगा। फोर के हाई वीडियो एडिटिंग करनी है आराम से कर देगा। गेम डेवलपमेंट कोडिंग वगैरह में कोई दिक्कत आने नहीं वाली। हाँ गेम डेवलपमेंट में एट अ पॉइंट मुझे लगता है कभी कभी डेस्कटॉप ज्यादा बेटर परफॉर्मेंस दे देगा, लेकिन काम ये सारे कर देगा। थ्री डी रेंडरिंग ग्राफिक वगैरह में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। हाँ दिक्कत अगर आएगी तो वो आएगी फ्रॉम जीपीयूज एंड 4070 115 watt TDP वाला मुझे नहीं लगता well powerful enough three D rendering वगैरह टास्क करने। नहीं तो प्रोसेसर भाई बेस्ट एंड बेस्ट, इसके ऊपर सीधे कुछ नहीं, वो सुपर कंप्यूटर है। लेकिन बात करी जाए gaming के बारे में तो जो RTX 4070 है ये 115 वाट TDP के साथ आता है और पूरा 115 वाट भी नहीं है। फन फैक्ट इज दिस, उसमें 25 वाट का डायनेमिक बूस्ट इंक्लूडेड है, तो अर्थात ये बच जाता है सिर्फ 90 वाट का। और 25 वाट का डायनेमिक बूस्ट कब चलेगा? जब सिस्टम को लगेगा, प्रोसेसर को लगेगा कि नीड। और भगवान की दया से इन लोगों को कभी लगता नहीं कि नीड है। एमईएम नहीं, ऐसी बात नहीं, बहुत कम केस सिनेरियो में ये पूरा 115 वाट तक पुश करेगा because of heating and cooling issue, सब पता है। तो ग्राफिक कार्ड की पावर के बारे में बात करें, GTA 5 के अंदर 2K रेजोल्यूशन, ठीक है, 2K gaming की बात करेंगे, 4070 ले लो तो 2K gaming होनी चाहिए। 94 FPS, Witcher 3 92 FPS, Far Cry 5 115 FPS, F1 23 44 FPS, Baldur's Gate 3 72 FPS, Cyberpunk 2077 51 FPS and Horizon Forbidden West 50 FPS। तो देख सकते हो कि सारे जो मिड लेवल टाइटल्स हैं उनको आराम से पुश कर देता है ओवर 100। एंड जो लेटेस्ट करंट टाइटल्स हैं जो थोड़े हैवी हैं, साइबरपंक तो भाई 4090 के लिए हैवी है, तो ये तो बेचारा 4070 है, वो भी लगभग 90 वाट TDP वाला, तो वहां पर एक्चुअली ये 50 से 60 FPS के बीच में अटक से रह जाता है। हाँ 1080p रेजोल्यूशन में कोई दिक्कत होती नहीं है खास, सारे गेम्स आराम से 60 प्लस जाएंगे। और 2K रेजोल्यूशन के अंदर भी अगर तुम अच्छे से कैलिब्रेशन वगैरह करते हो तो काम कर देगा पूरे। बाकी कूलिंग के बारे में बात करें तो वैसे कूलिंग तो ठीक ठाक लगा रखी है, दो पंखों वाली, जो कि ठीक ठाक आवाज भी प्रोड्यूस करती है, बट ठीक है काम हो जाएगा। लेकिन टेम्परेचर के बारे में बात करें तो ये काफी हद तक लैपटॉप को ठंडा रखता है and i9 4900HX जैसा प्रोसेसर हीट हो जाता है, बस दो सेकंड चाहिए गर्म होकर सीधे पहाड़, इतना गर्म हो जाता है भाई साहब कि सीधा माउंट फूजी पिघला दे, पर ये होने नहीं देता। Surface level temperature 43 44 max and अंदर भी लगभग 90 के आसपास इसको अटका के रखता है, 91 92 या फिर 87 88 अटका के रखता है, बस जाने नहीं देता, कंट्रोल पूरा। बाकी अगर स्पीकर की बात करें तो स्पीकर देखो ठीक ठाक देखने को मिल जाते हैं, जो कि अच्छी आवाज भी प्रोड्यूस कर देते हैं, लेकिन हेडफोन लगाइए, gaming का लुत्फ उठाइए, बिकॉज जो स्टीरियो स्पीकर है वो ठीक ठाक आवाज ही निकाल पाते हैं, 82 डेसिबल्स के अराउंड, जो कि बस काम कर रहा है। और लेकिन भाई साहब बैटरी के बारे में बात कर लें, एक तो इसकी पावर बैंक बिल्कुल बहुत बड़ी है, मतलब पावर बहुत अच्छी खासी इसको चाहिए। एंड इसीलिए जो बैटरी दी गई है दैट इज 99.9 वाट आवर्स, नहीं 100 कर देते तो कुछ बुरा हो जाता। बाकी ऑन नॉर्मल यूज ये तुम्हारा 5 घंटे के आसपास बिता देगा, और अगर फुल परफॉर्मेंस पे चला रहे हो जहां पर एकदम 100% जा रहा है तो भाई एक घंटे के आसपास ही निपट जाता है, बिकॉज कहा ना i9 गर्म होता है, हीट होता है, पंखे चलते हैं, तेज होता रहता है सब कुछ, बैटरी यूज में आती रहती है, and that's the very sole reason. लेकिन चार्जिंग की केबल लगाइए और gaming का लुत्फ उठाइए, ये नारा है और ये नारा मैं हर हिंदुस्तानी को देना चाहता हूँ, सब्सक्राइब। लेकिन कंक्लूजन के बाद किन लोगों को ये लैपटॉप लेना चाहिए? This laptop is priced around two lakh to two lakh ten thousand and इस प्राइस पे मैं कहता हूँ कि यार एक अच्छा प्रोसेसर जो कि आई हो सकता है फोर्टीन जनरेशन के साथ 4060 नहीं तो 4070 थोड़ी अच्छी tdp के साथ मिल सकता है, तो वो गेमर्स एंड स्ट्रीमर्स के लिए जन्नत हो सकता है। लेकिन ये लोग मैं कहता हूँ फुल्ली उनको रिकमेंड करता हूँ जिनको कैजुअल गेमर्स, ऐसा नहीं है gaming नहीं हो पाएगी, अच्छी gaming हो पाएगी, लेकिन देख लिया जो टू के रेजोल्यूशन है जहां पर 4070 को करना चाहिए था अच्छा, वो नहीं कर पाता है because of the TDP, लेकिन प्रोसेसर वाले टास्क में खा जाता है। तो अभी तुम्हारा डिसीजन होना चाहिए हंड्रेड परसेंट कि तुम एक सीपीयू ओरिएंटेड गाय हो, जिसको ज्यादा सीपीयू का काम है, जिसको ज्यादा रेंडरिंग करनी है, जिसको ज्यादा डिजाइन बनाने हैं, तो तुम सीपीयू की तरफ शिफ्ट हो सकते हो, कोडिंग वगैरह करनी है तो। एंड तुम्हें लगता है ग्राफिकल काम ज्यादा है या फिर गेम्स ज्यादा खेलनी है, सारी गेम्स मतलब चल जाए मिनिमम टू के रेजोल्यूशन पे बड़ी स्क्रीन पे, तो वैसा फोर्टी सेवेंटी ज्यादा what TDP के साथ जा सकते। ऑप्शन बहुत सारे मार्केट के अंदर, बस हाँ i9 नहीं मिलेगा आई सेवन में, but you know at the very end of the day ये तुम्हारा डिसीजन है एंड इसको तुमसे कोई नहीं छीन सकता। फिल्मी लाइन हो गई भाई साहब। तो बस यार आपके वीडियो अच्छे लगे हो, वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब के बटन को दबाना एकदम कंपलसरी है। बाकी कमेंट्स में बता सकते हो कुछ भी, एल्गोरिथम हैक हो जाएगा बस और कुछ नहीं। बाकी मैं मिलता हूँ तुम लोग से अगली वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट। बाकी चैनल पे जाओ, वीडियो को चेकआउट करो, बाय। मैं पता नहीं क्या कर रहा हूँ, मैं सर फोड़ लूंगा, इतना आवाज क्यों हो रही है।